तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि अगर आप master student है और आपके पास कोई fellowship है और अगर आप PhD करना चाहते हैं तो RCB फरिदाबाद का जो application form निकल चुका है मतलब आपके पस अगर कोई भी fellowship है नाशनल लेवर फिलोशिफ अगर CSR हो जाए UC हो जाए आपका ICMR हो जाए डीवटी हो जाए जिस्ट इंस्पायर हो जाए या कोई भी ऐसा फिलोशिफ जो आपके पांच सल तक दे सके ऐसा फिलोशिफ अगर आपके पास है तो आप एलिजि 21 & 22 को उसके बाद आपका interview होगा उसके बाद आपका सिलेक्शन होगा और बात हो कि आपको RCV में क्यों होना चाहिए और क्या क्या फैसिलिटीज यहां पर है तो देखे रिसर्च के फिड में आप फैसिलेटी और इंस्ट्रुमेंट का बहुत इंपॉर्टन और महतोपून करते हैं घूमिका रहते हैं तो मैं बता हूं कि अगरा आप सेल बीडिये के कंशल करना चाहते हैर आपको बता आप को आपको structural biology में आ रहा है structure के लिए भी यहां पर बहुत सर फैसिलिटीज अबेलेबल है अगर मैं बताओ इलेक्ट्र माइक्रोस्कोबी का बात करो इसका बहुत सर फैसिलिटीज है यहां पर मॉलिक्ली इंट्रक्शन से सुरू करके आपका सेल बालीजी सुरू करके इस्ट्रक्शन बालीजी इमिनलोजी जितना भी प्रोसेस है आपका सब फैसिलिटीज है अगर आप पीच्टी करना चाहते है बीना इंस्ट्रूमेंट और फैसिलिटीज फंड के चिंता छोड़के तो आप आर्शी में को अपलेक्शन फॉर्म डालना चाहिए तो कोई भी द बोड़ने माँड़ते हैं